ये दिवाली का त्योवार है, मैं मुख्यमंत्रियों की विस्तरका समझ सकता हूँ और फिर भी मैं सभी आदर्णिय मुख्यमंत्री का बहुत आभारी हूँ कि वे समय निकाल करके हमारे साथ बैठे हैं ये बात सही है कि मैं डिस्ट्रिक के लोगों से बात करना चाहता था मैं मुख्यमंत्रियों को परिशान करना नहीं चाहता था लेकिन ये commitment है मुख्यमंत्रियों के दिल में भी अपने राज्य को 100% vaccination का जो उनका लक्ष है इसलिए वो मुख्यमंत्री भी आज हमारे साथ बैठ अजिए और उनकी मुख्यमंत्रियों का विशेश रूप से आभार वेक्ते करता हूं को उन्हों ने इसको इतना महत्व दिया और समय निकाल करके वो आज त्योहारों के दिन में भी बैठे हैं मैं रुदय से सबी मुख्यमंत्रियों का धन्यवाद करता हूं और मुझे वि आज के बाद तो यह बहुत तेजी से आगे बढ़ जाएगी और हमें परणाम मिलेगा और मैं बताता हूं जी आज तक जितनी प्रगयती हमने की है वो आप सब की मेहनत से हुई है हर डिस्टिक का गाउं का छोटा मोटा हर मुलाजिम हमारी आशा वरकर कितनी मेहनत की है जी कितने दूर दूर इलाकों में पैदल चल चल करके लोगों ने वैक्षिनेशन पहुचाया है लेकिन एक बिलियन के बाद अगर हम सोड़े से भी डिले पड़ गए तो नई संकट आ सकता है और इसलिए हमारे आशा तो कहा जाता है कि बिमारी और दुश्मन को कभी कम नहीं आखरा चाहिए उसको आखरी अंत तक लड़ाई लड़ दी पड़ती है और इसलिए मैं चाहूंगा कि हमें थोड़ा सा भी धिलापन लाने नहीं देना है साथियों सौ साल की इस सबसे बड़ी महामारी में देश ने अनेक चुनोतियों का सामना किया है कौना से देश की जमादान खोचे पानी इनवेटिव तरीके अजमाय है और हर इलाके में लोगों ने अपने दिमाग से नई-णी चीज़े की हैं कि आपको भी अपने अपने जीलों में वैक्शिनेशन बढ़ाने के लिए नए-णी इनवेटिव तरीके पर और ज़्यादा काम करना ही होगा नया तरीका, नया उत्सा, नई टेकनीक ये इसमें जान भरती रहेगी आपको ये भी याद रखना होगा कि देश के जिन राज्यों ने शत्व प्रतिक्षत पहली डोज का पड़ाव पुरा क्या है उनमें भी कई जगों पर अलग-अलग तरह की चुनोतियां रही है लेकिन ये जिले इन चुनोतियों को पार करते ही आगे निकले हैं वैक्षिनेशन से जुड़ा कई महिने का एक्सप्रियंस हम सब के पास है हमने बहुत कुछ सीखा है और एक अन्नोन एनेमी से कैसे लड़ा जा सकता है ये हमारे छोटे-छोटे आशा वर्कर ने भी सीख लिया है अब आपके माइक को स्ट्राटेजी बदाते हुए आगे बचलना है अब हम राज्य का हिसाब जीले का हिसाब उसको भूल जाए हम हर गाउं गाउं में भी मोहला उसमें भी वो चार गर बाके रहेगे तो चार गर बारीकी की तरह हम जितना जाएंगे हम परणा प्राप्ता करेंगे और जहां कहीं भी जो भी कमिया है उसे जल्द से जल्द दूर करके ही रहना है जैसा अभी आपसे बात्चित में भी मैं स्पेशल केंप लगाने की बात उठी इविचार में समतावत अच्छा है अपने जिलों में एक एक गाउं एक एक कस्प में इसके लिए अगर अलग अलग रनदीती बनानी हो तो वो भी बनाईए आप छेतर के हिसाब से 20-25 लोगों की टीम बना कर भी ऐसा कर सकते हैं जो टीमें आपने बनाई हो उनमें एक हिल्दी कॉंपटिशन हो इसका भी प्रयास हम कर सकते हैं हमारे जो NCC, NSS के युवा साथी हैं आप उनकी भी ज़्यादा से ज़्यादा मदर लिजिए आप अपने अपने जीलों का खेतर वार टाइम टेबल इसको भी बना सकते हैं अपने स्थानिय लक्षत ताइ कर सकते हैं और मैंने तो देखा मैं लगातार ग्रास्रूट लेवल के सरकार के हमारे साथ्यों को बात करता रहता हूं मैंने देखा है कि महिला जो हमारी अधिकारी है खास करके वेक्षिनेशन के काम के जुड़िए वह बड़ी जी जान से जुड़ गई उन्होंने अच्छे परनाम दिये हैं हमारे जो महिला वरकर्स हैं सरकार में जितनी हमारी बहन नहीं इवन पुलीस में भी हमारी जो महिला हैं उनको वह कभी पांट दिन साथ दिन के लिए इस काम के लिए ले चलिए आप देखिए परणाम बहुत तेजी से मिलेगा आपके जिले जद से जल्द राष्ट्रे आउसत के पास पहुँचे मैं तो चाहता हूं उससे आगे निकल जाए और इसके लिए हम सब को पूरी ताकर लगा देनी होगी मुझे पता है कि आपके सामने एक चुनोती अफ़ा और लोगों के ब्रह्म की स्थिति भी हैं और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे शायद ये समस्याएं हमें कॉंसेंट्रेटेड एरियाज में सामने आएगी और अभी बात्चीत के दर्यान भी आप में से कईयों ने इसका जिक्र किया है इसका एक बड़ा समाधान है कि लोगों को जादा से जादा जागरुक किया जाए आप इसमें स्थानिय धर्मगुरुकों को भी जोड़े उनकी मदद ले उनके छोटे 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 वीडियो बनाए दो दो तिन तिन मिनिट के और उनके वीडियो पॉपिलर करे हर घर में उनके धर्मगुरुकों की वीडियो पहुँचे धर्मगुरुकों को समझ के लिए उनको अपील की थी और सभी वैक्सिनेशन के बहुत हिमायत ही हैं को विरोध नहीं करते हैं देखे मैंने अभी जैसे बताया अभी दो दिन पहले ही मैं वेटिकन में था प्रो फ्रांसिसी जे मरी बहुत अच्छी मुलाकात हुई वैक्सिन पर धर्मगुरुवों के संदेश को भी हमें जनता तक पहुंचाने पर विशेश जोड देना होगा साथियों आपके जीलों में रहने वाले लोगों की साहिता के लिए उनको प्रेरिद करने के लिए वैक्सिनेशन अभ्यान को अब हर घर तक ले जाने की तयारी है हर घर दस्तक इसी मंत्र के साथ हर उस घर में दस्तक दी जाएगी जहां अभी तक दोनों टिके का संपूर्ण सुरक्षा कवट नहीं मिला है अभी तक आप सभी ने लोगों को वैक्सिनेशन सेंटर तक पहुंचाने और वहां सुरक्षित टिका करन के लिए प्रवंद किये अब हर घर तिका घर घर तिका इस जज़बे के साथ हम सब को घर घर पहुंचना है साथ्योगी सा भियान की सबलता के लिए हमें कॉम्मिनिकेशन के लिए टेकनलोजी से लेकर अपने सोशल इंफरसेक्टर का भरपूर उप्योग करना है हमारे पास देश के अनेक राज्यों अनेक जिलों में ऐसे मोडल है जो दूर सुदूर गाउं में लेकर शेहरों तक शत्त प्रतिशत जिका करन के लिए अपनाए गए हैं सामाजिक या भोगुलिक परिश्थितियों के हिसाब से जो भी मोडल आपके लिए या किसी छेतर विशेश के लिए अनुकूल हो उसको जरूर अपनाना चाहिए एक काम आप लोग और कर सकते हैं आपके ही सहीयोगियों ने आपके ही सात्यों ने अन्य जिलों में तेजी के साथ ठिका करन किया है सम्भव है आप जिन चुनोतियों का सामना कर रहे हैं वैसी ही चुनोतियों से वो भी गुजरे हो आप उनसे भी जानिये कि उन्होंने कैसे वैक्सिनेशन की गती बढ़ाई समस्याओं का समाधान कैसे किया कौन से नए तौर तरीके अपनाई है उनको ठी गई आपकी एक फोन कॉल भी आपके जीले में बढ़लाव ला सकती है अगर उन्होंने अपने जीलों में कुछ इनोवेट किया है कि अच्छी प्रक्टिस अपना ही है तो वो आप अपने जीलों में भी दोरा सकते हैं जो हमारे आदिवासी भाई बहन हैं हमारे वनवासी साथी हैं उनको वैक्स को और बढ़ाना होगा अभी तक के हमारे अनुभाव बताते हैं कि स्थानी नेतुत्व समाज के दूसरे सम्मानित सात्यों का साथ और सयोग एक बहुत बड़ा फैक्टर है हमने कुछ दिन भी तरह तरह करनी जैसे बिर्सा मुंड़ा जी का जैनती आएगी बिर्सा मुंड़ मुंड़ा जी की जैनती के पहले हमें पूरा आदिवासी क्षयत्र में माहोल बना दे आब एक प्रकारते बिर्सा मुंड़ा जी को हमारी स्रधांजली के रूप में इस बार हम वैक्षिन लगाएंगे ऐसी कुछ इमोस्टनल चीज हम जोड़े और मैं चाहूंगा इसलिए आदिवासी समदाए के संपूर्न टिकाकरम में भी ऐसे कुछ एप्रोच हमें बहुत काम आएगे टिकाकरम से जुड़े कम्यूनिकेशन को जीतना हम सरल रूप में करेंगे स्थानिय भाष्ना बोलियों में करेंगे मैंने देखा है कुछ लोगों ने तो गीत बनाएं ग्र हर गर दस्तक देते समयें पहली डोज के साथ साथ आप सभी को दूसरी डोज पर भी उतना ही ध्यान देना होगा क्योंकि जब भी संक्रमन के केस कम होने लगते हैं तो कई बार अर्जन्सी वाली भावना कम हो जाती है लोगों को लगता है लगने लगता है कि इतने भी क्या जल्दी है लगा लेंगे भई मुझे आद है मैं जब वन बिलियन हम पार कर गई है तो मैं अस्पताल गया था तो वहां मुझे एक सज्जन मिले मैंने उसे बात कि मैंने कि इतने इन क्यों नहीं लगाया तो कहने लगे ने निसाम मैं तो पहलवान हूँ और मेरा मन करता था क्या ज़रूत है लेकिन अब जब वन बिलियर हो गए तो मुझे लगता है मैं अचुद माना जाऊंगा लोग मुझे पूछेंगे और मेरी मुन नहीं होने जना है इस सोच की वज़े से दुनिया के अनेक देशों में आप देखे आप अच्छे-च्छे समर्द्य देशों में भी फिर से कोरोना की खबरे चिंता पैदा कर रही हैं हमारे जैसे देश को तो यह जरा भी हम इसको स्विकार नहीं कर सकते हम सैनी कर सकेंगे डोसर तय समय पर लगना बहुत जरूरी हैं। आपके छेत्र के जिन लोगों को अभी तक तय समय पर याने पुरा होने के बावज़त दूसरी डोड नहीं लगी हैं, उनसे भी हमें प्रात्फिक्ता के आधार पर संपर्क करना होगा, उन्हें दूसरी डोड लगवानी ही होग साथियों, सबको वैक्षिन, मुप्त वैक्षिन अभ्यान के तहट हम एक दिन में करीब करीब ढाई करोड वैक्षिन डोड लगाकर दिखा चुग, हमारी ताकत का हमने एसास कर लिया है। ये दिखाता है कि हमारी capability क्या है, हमारा सामर्थ क्या है, टीके को गर-गर पहुंचाने के लिए जो भी जरूरी supply chain network है, वो तयार है। इस महिने कितनी vaccine उपलब्द होगी, इसकी विस्तर जानकरी भी हर राज को advance में दे दी जा चुकी है। इसलिए आप अपनी अपनी सुविदा के हिसाब से इस महिने के लिए अपने targets advance में प्लान कर सकते हैं, मैं फिर एक बार कहता हूँ, इस बार एक मिलियन डोज के बार दिवाली मनाने का उमंग आया है, हम नए लक्षांग पार करके Christmas को उमंग से मनाएं, इस मिजाच के साथ आ एक बात और याद दिलनाना चाहता हूँ, आप वो दिन याद कीजिए, जब आपकी सरकारी सेवा का पहला दिन था, मैं सभी डिस्टिक के अधिकारियों से उनके साथ बैटी वी टीम को मैं बड़ी रदे से अपील करना चाहता हूँ, आप कलपना कीजिए, जिस दिन पहला था डिूटी का, जिस दिन आप मसूरी से निकलेते, ट्रेनिंग से निकलेते, आप कौन सी भावनाओं से बरे हुए थे, आपका जजबा का उनसा था, कौन से सपने से, मुझे पक्का विश्वास हैं, आपके मन में उस समय रहा हो, आपके मन में यही तिज़ा था, कि आप क मताय करें, समाज में जो पीछे हैं, जो बंचीत हैं, उनके लिए अपना जीवन समर्पित करने का, इससे बड़ा कोई आउसर नहीं हो सकता है, उसी भाव को याद करने के, हम एक बार जूट जाएं दोस्तों, मुझे विश्वास हैं, आपके साजा प्रयाज से बहुत जल् में वैक्षिन की स्थिती सुधर जाएगी, आईए, हर गर दस्तक, घर घर जाकर के ठीका, अभियान को हम सफल बनाएं, आज देश के भी जो लोग मुझे सुन रहा हैं, मैं आप से कहता हूं, आप भी आगे आईए, आपने ठीका लगवाया, अच्छी बात है, लिकिन आप औरों को ठीका लगाने के लिए महनत कीजिए, तै कीजिए, हर दिन पांच लोगों का इस काम में जोडेंगे, दस लोगों को जोडेंगे, दो लोगों को जोडेंगे, ये मानवता का काम है, माभारती की सेवा का काम है, 130 करोर देश वास्चियों के कल्यान का काम है, हम कोई क खुश्यों से भरे हो, आत्मविश्वा से भरे हो, एक नए उमंग और उत्सा से भरे हुए हो, इसके लिए अब समय बहुत कम मेहनत करने की है, बहुत कम समय में मेहनत करने की है, मेरा आप सब पर भरोसा है, आप जैसी यंग टीम पर मेरा भरोसा है, और इसलिए मैंने जान ब पीरता कितनी हैं या आज मुख्यमंत्रियों ने भी दिखा दिया आएं मैं सभी आदनियों मुख्यमंत्रियों का भी आबारी हूँ मैं फिर एक बार आपका बहुत-बहुत दन्यवात करता हूँ नमस्कार